भारत माता की हम सुन दिल रहा कि यहां के लोग सब के प्यार में हियां के लीची के मिठाज समायल है अपेंद सब के एसन भीड इबात के सबूत है मुझपरपूर शहीद खुदिराम बोस जुब्बा सहने जैसन भीड के धर्ती है इधर्ती महान समाजबादी नेता और हमार सब के आधर्निया सिजाट फणाडिस जी के कर्म भी मीर हल है अईसन महान विबूती सब के इधर्ती के हम परणाम करेची मंद्पर विराजमान विहार के भुत्पूर्व मुख्यमंत्री सिमान जितन राम मांजी जी राज सरकार के पूर्व मंत्री डाक्टर प्रेम कुमार जी मेरे सौंसद मैं साथी डाक्टर हरुन कुमार सिमान अजय निशाथ सिमान रामचंद्र पासवान सिमान नरेंद्र सी सिमान देवेश चंद्र ठाकूर सिमान गिरिश संगी सिमान रामचंद्र चंद्र वंशी सिमान राजेश वर्माजी सिमान लालबाबु प्रसाजी सिमान विनोजी सिमान अर्विन कुमार सी सिमान अर्विन मैनन जी, सिमान देवेश कुमार, सिमान रामेश्वर पप्पु जी, सिमान चसी सींजी, सिमान रविंद्र सींजी आरिश्चुनाओं में भाजपा एंडिये के जनप्रिय उमिद्वार, भाजपा के उमिद्वार, मुझपर पूर से सिमान सुरेश कुमार शर्मा गाएगाड से भाजपा के उमिद्वार, सिमती विणा देवी, साहेब गंच से भाजपा के उमिद्वार, सिमान राजु कुमार सी मीनापुर से भाजपा के उमिद्वार, सिमान अजय कुमार, पारु से भाजपा के उमिद्वार, सिमान अशोक कुमार सी कुटिनी से भाजपा उमिद्वार सिमान कैदार प्रसाद गुप्त काटी से हम पार्टी के उमिद्वार सिमान अजीत कुमार ओराई से भाजपा के उमिद्वार सिमान राम सुरत राय बोचहां से लोचपा के उमिद्वार सिमान अनिल कुमार जी और विशाल संग्या में पधारे हुए मुझफर पूर के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों यह शहर यहां से आठ दस किलोमेटर दूरी पर है और मैं वहां से देख रहा हूँ लोगों का आने का रास्ट शिलसिला चल रहा है आज इस खेत्र में चार गंटे के बाद प्रचार अभियान समाप्त हो जाएगा यह एक तारीक को जहां मतदान है चोथे चरण के जो मतदान है उसके प्रचार का यह आखरी समय है और उस समय मुझे आपके आशिरवात पाने का सवभाग्य मिला इसलिए मैं बिहार के नेताओं का बहुत मताभारी हूँ कि मुझे आपके आशिरवात का सवभाग्य दिया भाईय बहनों पहले तीन चरण का मतदान शांति पूर्ण हुआ उत्साह पूर्ण हुआ लोग तंत्र की ताकत बढ़ाने वाला हुआ पुराने सारे आंकड़े थे उसको पार कर दिया और इसलिए इन तीनों चरण में मैं सभी मतदाताओं का रुदय से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ धन्यवाद करता हूँ आम तोर पर चुनाव का एक चरण समाब्त हो दूसरा समाब्त हो तीसरा समाब्त हो कुझो चुनाव अभियान करते हैं वे एक शांती महसूस करते हैं एक चलो भाई दो हो गया तीन हो गया लेकिन मैं हरान हूँ जैसे जैसे चुनाव का एक एक चरण पूरा होता जाता है महा स्वार्थ बंधन की परेशानी बढ़ती जाती है पहले वो इतनी गाली देते थे तो तीन चरण के बाद इतनी गालिया देते पहले इतना जुठा अरोप लगाते थे तो तीन चरण के बाद इतना जुठा अरोप लगा रहे पहले दोहार से कीचड उछालते थे अब जो भी साधन मिले उसका उप्योग करते हुए कीचड उछाणने में लगे हुए है लेकिन नितिष बाबू लालू जी आप लिख करके रखो आप जीतना जादा कीचड उछालोगे कमल उतना ही जादा खिल्ले वाला है भाईयो बहनो चुनाओ एक लोग तंत्र का पर्व होता है और लोग तंत्र के पर्व में लोग तंत्र को मजबूत बनाने की एक निरंतर प्रक्रिया चलती है चुनाओ लोग तंत्र को मजबूत बनाने का लोग शिख्षा का एक पवित्र अवसर होता है सार्वजनिक जीवन में काम करने वाले लोगों ने राजनीतिक जीवन में काम करने वाले लोगों ने शासन व्यवस्था से जुड़े लोगों ने लोग शिख्षा का अविरत काम करते रहना ये लोग तंत्र की मजबूती के लिए आवशक होता है अपने रेताओं से लोगों को परिचित करवाएं अपनी नीतियों से परिचित करवाएं अपनी योजनाओं से परिचित करवाएं जन्द सामान्य की आशा आकांख्षाओं को किस प्रकार से पूर्ण करेंगे ये समझाने का प्रयास करें एक प्रकार से ये चुनाओं के महिने दो महिने का कालखन एक ओपन यूनिवर्सिटी होता है जहां पड़े लिखे अनपढ़ गाओं के गरीव अमीर सब हर किसी के सामने एक लोग सिख्षा का भियान चलता है और चुनाओं में जो लोग सरकार में बैटे हैं उनकी सबसे पहली जिम्मेवारी बनती है वो चुनाओं में अपने काम का हिसाब दे मुझे बताईए भाईया चुनाओं में सरकारों ने अपने काम का हिसाब देना चाहिए हिसाब देना चाहिए ना पल पल का हिसाब देना चाहिए पाई पाई का हिसाब देना चाहिए जब 2019 में लोगसभा का चुनाव होगा और मैं जब उस समय आप से लोगसभा के लिए वोट मांगने आऊंगा तो मुझे दिल्ली सरकार के काम का हिसाब देना पड़ेगा अगर नहीं देना पड़ेगा पाई पाई का हिसाब देना पड़ेगा अगर नहीं देना पड़ेगा पल पल के काम का हिसाब देना पड़ेगा नहीं देना पड़ेगा और अगर मानो कोई काम छूट गया रह गया कठिनाई के कारान तो मुझे जनता को बताना पड़ेगा अब वक्त बदल चुका है नवज़वान जाच चुका है वो सरकार चनाले का मोका देता है तो वो पल-पल का हिसाब मी मांगता है पाई-पाई का हिसाब मी मांगता है भाईयों बेहनों यहाँ पर इस चुनाव में एक महा स्वार्त बंधन चुनाव के मैदान में है जिसमें कॉंग्रेस पार्टी मेडम सोनिया जी मैदान में है इन्हों ने बिहार में 35 साल राज किया है 35 साल इसमें कई नवजमान ऐसे होंगे जब उनकी सरकार चलती थी कईयों का जनम भी नहीं हुआ वोगा 35 साल तक राज किया है इन्होंने यहाँ पर और दूसरे ये बड़े भाई और छोटे भाई लालू जी ने 15 साल राज किया और नितीश बावो ने 10 साल राज किया इन्होंने 25 साल राज किया है और इन तीनोंने मिला करके 60 साल राज किया है 60 साल आप मुझे बताईए पिछले 60 दिन से चुनाव का अभियान चल रहा है इन्होंने 60 साल के अपने काम का हिसाब दिया वो क्या किया वो बताते हैं क्या क्यों नहीं किया वो भी बताते हैं क्या मुझे बताईए चुनाव में जो अपने काम का हिसाम न दे इससे बड़ा कोई अहंकार होता है क्या क्या अहंकार के लिए कोई और सबूत की जरुरत है क्या और कोई सबूत की जरूत है क्या और नितिज बाबु हमें कहते हैं कि मोदी तो बाहरी है बाहरी है मैं ज़राब पूछना चाहता हूं जी क्या मैं बिहार का जो भारत का एक अंग है एक सामर्थवान अंग है जिस बिहार के लोगों ने वोट दे करके मुझे प्रधान मंत्री बनाया है वो बाहरी हो सकता है क्या क्या मैं पाकिस्तान का प्रधान मंत्री हूं क्या क्या मैं बंगलादेश का प्रधान मंत्री हूं क्या क्या मैं स्रिलंका का प्रधान मंत्री हूं क्या मैं हिंदुस्तान का प्रदान मत्री हूँ के नहीं हूँ बिहार हिंदुस्तान में है के नहीं है ये कह रहे हैं बाहरी है मैं जरा नितिज बाबू को पूछना चाहता हूँ मेडम सोनिया जी भी दिल्ली में रहती है उनको आप क्या कहोगे बाहरी कहते हो के बहारी कहते हो ने जरा जबाब दो बहारी कहते हो कि बहारी कहते हो तो क्या उनके लिए भी आपका बहारी का खेल है क्या क्या प्रकार का चुनाव अभियान चला रहे हैं लोग जनता को विकास के काम के लिए जबाब देने की ताकत नहीं है इसलिए इस प्रकार से गुम्रा करने के खेल खेले जा रहे हैं भाईयो बहनो आप मुझे बताइए हिंदुस्तान के लोगों को भी बिहार के लोगों की जो राजनितिक सुजबूज है उससे बहुत कुछ सिखने को मिलता है यह बिहार ऐसा प्रदेश है जब देता है तो छप पर फाड़ के देता है लेकिन जब लेता है तो चून चून करके साप करके देता है जब कांग्रेस का सितारा चमकता था तब बिहार की जनता ने 35 साल तक बिहार में कांग्रेस को समर्थन किया और हर बार यह आचा की कि इस बार कुछ अच्छा करेंगे सिख्षा के लिए कुछ करेंगे दबाई के लिए विवस्ता करेंगे कमाई के लिए कुछ करेंगे उन्होंने अपनी कमाई के लिए तो बहुत कुछ किया लेकिन बिहारियों की कमाई के लिए कुछ नहीं किया और उसका नतीजा ये हुआ कि जब जब बिहार की जनता को गुस्सा आया जब उन्होंने कॉंग्रेस से हिसाब मागना शुरू किया और जब 35 साल के अपने कारोबार का हिसाब नहीं दे पाए तो ये बिहार की जनता ने 25 साल पहले कॉंग्रेस को यहां से चुन चुन करके साप कर दिया 25 साल हुए 25 साल भाईयों ये बिहार की जनता ने कॉंग्रेस को पैर नहीं रखने दिया है पैर नहीं रखने दिया है ये बिहार की ताकत है एक बार बिहार की जनता को दोका किया पता चल गया तो बिहार की जनता कभी माफ नहीं करती है माफ नहीं पाद मैं लालु जी आये जाती बाती बाती के बड़े खेल करते रहे और यह इनके तो खेल इतने बड़े मश्चूर रहते थे कि दिली में अभी अपने आपको बुद्धी जी मानने वाले खैरखा कहने वालों की टोलिया लालू जी को कंदे पर लेकर के गुमने में मजा लेती थी यहां तक वो दूल जोंकने में माहीर थे बिहार के लोगों को 15 साल तक दूल जोंकी वे जेल कहे गए उनकी पत्दी को भी उस लोगों ने स्विकार कर लिया इस आसा के स्विकार कर लिया कि शायद ये बिहार के लिए कुछ करेंगे लेकिन जब जब सक सामने आया बिहार की जनता जाग गई और 15 साल के उनके पापों का हिसाब मांगा और फिर जो उनको भागाया जो भागाया दस साल हो गए पैर नहीं रखने दिया दस साल हो गए भाई फिर नितिज बाबु आए जनता को लगा भाई ये अटल जी के साथ बैटे हैं साथ अच्छा करेंगे अटल जी के इनकी पर आशिरवाद है शायद कुछ करके दिखाएंगे बिहार के लोगों को अटल बिहारी वाजपाई पर भरोसा था आरुद भरोसे के कारण उनको अउसर दिया लेकिन आज दस साल के बाद वो हिसाब देने की स्थिति में नहीं है उनको भी वही पापों के हिसाब देने की नौपत आ गई है और इसलिए मेरे भाईयो बेनो ये बिहार की जनता है जिनोंने 35 साल तक बिहार को जहला एक बार निकाला तो फिर आने नहीं दिया जिनको 15 सा साल तक जेला एक बार निकाला तो दुबारा घूसने नहीं दिया और यह तीसरे की अब बारी है लोग अब दस साल में उनसे छुटका राज चाहते हैं और इसलिए भाईयो बेहनों बिहार की जनता भावनों में बहने वाले लोग नहीं है पका हिसाब करकर के काम करने वाले लोग है और मैं देख रहा हूँ इस बार बिहार का भविश्च बिहार का नौजवान करना चाहता है कि मुझे बताईए भाईयों मैंनों आखिर सरकार होती किस लिए है क्या सरकार मौझ मज़ा करने के लिए होती है क्या क्या नेताओं को एशो अराम करने के लिए सरकार होती है क्या क्या सरकार अपने भाई भतिजाबाद करने के लिए होती है क्या अपने यार दोस्तों को समान इस लिए सरकार मनाते हैं, सरकार उनकी सेवक बने चनसा जनाजन के लिए खब जाए, इसलिए सरकार मनाते हैं. भावयों बहनो, अमीरों को सरकार की जरुरत नहीं होती है. अमीर के बेटे को पढ़ना है तो उसके तो घर टीचर लाइन लगा के खड़े हो जाते हैं गरीब को पढ़ने के लिए सरकारी स्कूल की जरुत पढ़ती हैं सरकारी मास्टर जी की जरुत पढ़ती हैं तब जाकर के गरीब के बच्चे की सिख्षा होती है सरकार का ये काम होता है भाई ये भेना अमीर अगर बिमार हो जाएं तो हवाई जहाज लेकर के डॉक्टर आकर के खड़े हो जाते हैं हवाई जहाज में उनको दुनिया के मैं कहीं पर भी लिया जाता है गरीब का बच्चा बिमार होगा तो वो कहां जाएगा अगर गरीब का बच्चा बिमार होता है तो उसको तो सरकारी अस्पताल पर ही भरोसा रखना पड़ता है सरकारी डाक्टर पर भरोसा करना पड़ता है सरकारी दबाई पर भरोसा करना पड़ता है गरीब के लिए तो इस सरकार प्राथमिकता होनी चाहिए तब जाकर गे भाईयों बेनो गरीब का कल्यार होता है और इसलिए भाईयों बेनो सरकार उनके लिए होती है जिसका कोई नहीं होता है सरकार उनके लिए होती है जिनके पास कोई सहारा नहीं होता है और इसलिए हम एक ऐसी सरकार बनाना चाहते है जो सरकार गरीबों की और ध्यान दे गरीबों की भलाई के लिए काम करे बाई यो बैनों हमारे देश में जब सिमतिंद्रा गांदी जी थी उन्होंने बैंकों के राष्ट्रिय करण किया था और ये कहा था कि ये सारी बैंके दन्ना सेठों के कबजे में है बैंकों का पैसा दन्ना सेठों के कही काम आता है बैंक गरीब के लिए काम नहीं आती है इसका राष्ट्रिय कर दिया जाए और बैंकों गरीबों के लिए खोल दी जाए ऐसा बादा किया था इन्द्रा जी को गएMr. गए भी तो सालो बिद गएँ दसके दसक बिद गएँ लेकिन बैंग के दरवाजे तक कोई गरीब नहीं जा सकता था कोई बैंग वाला गरीब की तरफ देखने को त्यार नहीं था हम आए हमने देन ने किया ये बैंक गरीब के काम आनी चाहिए बैंक गरीब के लिए होनी चाहिए और भाई योब हनो हमने जनदन अकाउंट खोलने का भियान चलाया बैंक के लोगों ने भी हमारे साथ कंद से कंदा मिला कर काम किया और सत्रा अठारा करोड लोग जिनको कभी बैंक के दर्वाजे पर जाने का सो भागे नहीं मिलाता आज उनके सबके बैंक के खाटे खुल गए उनको रुपे का कार्ण मिल गया और मेरे देश के गरीबों की अमीरी देखिए अमीरों की गरीबी तो बहुत देखिए भायो लेकिन मैंने तो गरीबों की अमीरी को देखा है सरकार ने तो कहा था कि जीरो बैलेंस से बैंक अकाउंट खोलेंगे एक भी पैसा नहीं होगा तो भी बैंक अकाउंट खोलेंगे लेकिन मेरे देश के गरीबों ने 25,000 करोड रुपया से ज़्यादा रमा काम बैंकों में जमा करवाई और खाते खुलवाए ये मेरे गरीबों की अमीरी है और इसलिए भाईयों भनो और आज अभी जब हम ने प्रदान मंतरी मुद्रा योजना लाए आपको हैरानी होगी भाईयों हमारे देश में सबसे ज़्यादा रोजगार देने का कोई काम करता है तो मध्यंबर्ग और निम्नमध्यंबर्ग के जो छोटे-छोटे लोग होते हैं अपना छोटा-मोटा कारोबार चलाते हैं वो रोजगार देता है अखबार बेचने वाला भी 5-7-9 जवानों को रोजगार देता है दूद बेचने वाला भी 2-3 दूद बेचने वालों को रोजगार देता है चाय बेचने वाला भी 4-6 जवानों को रोजगार देता है और साहुकार चमडी उधेर दे से ब्याज लेता है चमडी उधेर दे और वो बेचारा व्यापार में अपना आधी कमाई तो ब्याज में देता रहता है और कभी कर्जे से बाहर नहीं आता है हमने प्रधान मंतरी मुद्रा योजना लाई और हमने निड़े किया कि गरीब को जो छोटे-छोटे काम करने वाला नाई होगा दो भी होगा अकबार बेचता होगा छोटा ठेला लेकर के बिस्कीट बेचता होगा छोटे-छोटे काम करने वाला क्यों नहीं होगा अब उसको स से पैसा देंगे वो ब्याज के चक्कर से निकलेगा और वो अपना व्यावसाई भी कास करना चाहता है तो उसको पैसों की कमी नहीं आनी चाहिए अभी तो योजना लागू की है अभी तो शुरू हुए है मुश्किल से चार मेने हुए है अब तक भाईयों बहनों ऐसे चोटे चोटे लोगों को साथ लाख लोगों को ये छोटा आकड़ा नहीं है साथ लाख लोगों को करीब करीब 37,000 करोड रुपया का लोन दे दिया गया है 37,000 करोड रुपिया और भाई यो बहनो इसमें जादातर लोग बहुत ही छोटी रकम लेने वाले हैं किसुको 10,000 चाहिए किसुको 15,000 चाहिए यह दन्ना सेटों वाला खेल नहीं है और आज वो अपना कारोबार चला रहा है भाई यो बहनो इसमें जो बिहार को मिला है वो तो सब आप देखिए अकेले बिहार में सबातीन लाख लोगों ने अकेले बिहार में सबातीन लाख लोगों ने पिछले तीन चार महनों के भीतर भीतर इन बैंकों का लाब लिया और करीब एक हजार एक सो करोड रुपिया आज बिहार के इन सामान ने लोगों के पात गया और उन्होंने अपना कारोबार बढ़ाने में काम किया मुझे बताइए ये गरीबों की भलाई का काम हुआ के नहीं हुआ ये गरीब शाहुकारों के चंगुल से मुक्त हुआ कर नहीं हुआ ये हमें और आगे बढ़ाना है मेरा गरीब से गरीब बिहारी भी स्वाब इमान के साथ खड़ा हो इसके लिए बैंक आज गरीबों की सेवा में हमने खोल दिये इस प्रकार से गरीबों की सेवा होती है आप लोगों ने जब लोगों ने सुना कि हम एक रुपिय का भीमा उतानेंगे एक रुपिया गरीब एक महिने का एक रुपिया दे बारा महिने के बारा रुपिया कोई गरीब दे सकता है और दो लाख रुपिय का भीमा आज उसके जीमन में सुरक्षा का एसाथ दिला रहा है और भाईयो बहनो मेरे लिए एक खुशी की बात है कि चाहे प्रधानमत्री सुरक्षा भीमा योजना हो प्रधानमत्री जीवन जोती भीमा योजना हो या अटल पेंशन योजना हो अकेले बिहार ने बहुत बड़ा कमाल करके दिखाया है भाईयो बैनो और करीब करीब सत्तर लाख लोगों ने याने एक प्रकार से सत्तर लाख परिवार सत्तर लाग परिवारों ने इस बीमा योजना पेंशन योजना का फायदा उठाया है इतने कम समय में इतना बड़ा फायदा लेने का काम बिहार के जागरूत मेरे मात्पसातियों ने किया है और इसलिए भाईयों भेणो अगर हमें बिहार को आगे ले जाना है तो बाकी सारी बातों से हमने उपर उठना पड़ेगा अपने पराये के चकर से निकलना पड़ेगा भाई भतीजा वाद से बार आना पड़ेगा एक मात्र जड़ी बुट्टी है जो हमें बचा सकती है उच जड़ी बुट्टी का नाम है विकास बिहार को अगर आगे बढ़ाना है तो एक ही जड़ी बुट्टी काम आने वाली है विकास और इसलिए मेरे भाईयों भनो मैं आप से विकास के लिए वोट मांगने के लिए आया हूँ देश को पचाने के लिए हमने प्रस्ता चार के खिलाब लड़ाई छेडी थी पिछले चुनाओं में मैंने वोट मांगा था आप से ब्रस्ता चार से मुक्ती दिलाने का भाईयों भनो मेरी सरकार को 16-17 महिने हो गए है आपके आशिरवाद से मैं दिल्ली में बैठ करके आपकी सेवा कर रहा हूँ 16 महिने में हमारे गोर विरोधियों ने भी मुझको भाती-भाती की गालिया दी होगी भाती-भाती के जुठे आरोप लगाए होंगे लेकिन अभी तक हमारा कोई गोर विरोधि भी मोदी पर एक नए पैसे के ब्रस्ता चार का आरोप नहीं लगा पाया बाईयो भेना बताईए मैंने वादा निभाया के नहीं निभाया कोईले का कारोबार में देश बदनाम हो गया था उससे मुक्ति दिलाई की नहीं दिलाई तूजी के कारोबार में देश को लूट लिया गया था मैंने बचाया के नहीं बचाया भाईय भेना जो वादा किया था उसको पूरा करने का इमानदारी से कोशिश कर रहा हूँ मैं और आज इमानदारी के साथ देश आगे पड़ रहा है और इमानदारी के साथ देश चलाने के लिए मैंने आपको वादा किया है उसको मैं निभा रहा हूँ क्या बिहार में इमानदार सरकार चाहिए कर नहीं चाहिए बिहार में इमानदार सरकार चाहिए कर नहीं चाहिए बिहार की जनता का पाई पाई बिहार के लिए खर्च होना चाहिए अभी अभी आपने टीवी पर देखा होगा अगर यह जो टीवी पर आपने देखा उसमें अगर कोई हमारा होता बाज़पा वाला तो पूरी सप्ता भर वो कायरकम चलता कभी मनोवे ज्यानिक आकर के विश्लेशन करते कभी पुराने अपसर आकर के विश्लेशन करते कभी पुराने नेता आकर पता नहीं जिसने भी प्रकार के डंडे हमको मार सकते थे मारे जाते अभी कैमेरा के सामने बिहार की नितिश जी के सरकार के मंत्री रंग यहां तो रूपिय लेते पकड़े गए और वो बिहार का सोधा कर रहे हैं सोधा कि अगर हमारी सरकार बनेगी तो तुमारा यह काम हो जाएगा एडवांस में इतना दे दो बिहार बेचने का एडवांस लिया जाता है कैमेरा के सामने लिया जाता है लेकिन हमारे देश में खबर आई और चली गई कोई चर्चा नहीं कुछ नहीं लेकिन नितिज बाबु दिल्ली वाले भले भूल जाए बिहार की जनता नहीं भूलने वाली आप याद रखें बिहार की जनता भूलने वाली नहीं है और नितिज बाबु आपने वादा किया था आपने वादा किया था कि ब्रश्टा चार में जो पकड़ा गयाएगा उसकी मिलकद उसका मकान बंगला कब जाकर लिया जाएगा और उसमें स्कूल खोला जाएगा ये नितिज बाबु ने कहा था ना स्कूल खोलने के लिए कहा था उनके एक मंत्री रंगे हाथो पकड़े गए है लाखो रुपया लेते पकड़े गए क्या उनके मकान को जब्त किया गया क्या उसमें स्कूल खोला गया क्या मुझे बताईए ये गपोड बाजी कर रहे गा नहीं कर रहे भाई ये मुरग बनाने का काम कर रहे गा नहीं कर रहे ज़रा मैं और एक बात पूछना चाहता हूं ये लालू जी उन पर प्रस्टाचार का आरोप था कि नहीं था याया आधालत ने उनके पर प्रस्थाचार का मानने रखा के नहीं रखा यारो मैं नही लग रहा हूं आदालत ने उनको सजा की कि नहीं की अभी जेल से वो पैरौल पर आये है कि नहीं आये क्या नितीज बाबो उनकी सबपति आपने जबत कि hebben उनका बंगला जब तकिया क्या उसमें स्कूल खोला क्या क्यों नहीं खोला क्योंकि आप पिछले दर्वाजे से उनसे दोस्ती कर रहे थे क्या कि चुनाओं में आपको काम आ जाए बर्ष्टा चार के खिलाब ऐसे लड़ाई या नहीं लड़ी जाती है आपका जेडियू कहे में उमीदवर दो लाग लेता है कहता है नहीं पांच लाग और दो बाकी सोधा बाद में करूंगा कैमेरा के सामने प्रश्टा चार की लूट चली है लेकिन भाईयो भेनो इनको कोई जवाब देना है न सरमीन की महसुस होती है और हमारे कुछ लोग उनको सवाल भी पूछ इसने की हिम्मत नहीं करते हैं और इसलिए भाईयो भेनो मैं सारवजने ग्रूप से कहने आया हूं देश को इमानदारी भी चाहिए और देश को विकास भी चाहिए तबी जाकर के देश प्रगिती की उचाहियों को पार करें भाईयो भेनो मुझे बताए बिहार की सबसे ब नवजवानों को बूड़े माबाप छोड़कर के जाना पड़ रहा है नहीं जाना पड़ रहा है मुंबई दिल्ली की जुग्गी जोपड़ी में अप्मानिच जिन्दगी जीनी पड़ती है यह नहीं पड़ती हैं मैं एक दिन फरीदाबाद मेट्रों में गया था तो मुझे उस मेट्रो ट्रेइन में जितने लोग मिले उसमें 80% नौजवान बिहार से वहां रोजी रोटी खोजने के लिए आए यह मजबूरी किसने प्यादा की आप मुझे बताए बिहार के नौजवान को रोजगार मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए पलायन बंद होना च मेरा तीन सुत्री कारकम है बिहार के सभी परिवारों के लिए है न उसमें कोई जातिवात का रंग है न उंची नीच का रंग है न छुवा छुट का रूख है न अपने प्राय का रंग है एकी बात बिहार के नवजवानों का भाग्या बिहार की आने वाली पिड़ी का भाग्या और इसलिए मेरा तीन सुत्रिकारकम है पहला है पढ़ाई दूसरा है कमाई और तीसरा है दबाई बिहार के गरीब से गरीब बच्चे को अच्छे से अच्छी सस्ते से सस्ती सिक्षा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए अच्छे से अच्छी सस्ते से सस्ती सिक्षा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए ये पढ़ाई का अवसर गरीब के गरीब बच्चे को मिलना चाहिए और इसलिए मेरा एक सुत्री कारकम है पढ़ाई दूसरा है कमाई बिहार के नवजवान को बिहार में कमाई करने का अवसर मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए लालू जी के राज में क्या चलता था अब भरन करना यही उद्योग था फिरोती यह उद्योग था अरे किसी के घर में नई गाड़ी आए तो उनके चार लोग आ जाते थे हफ्ता लिए बिना गाड़ी बाहर ले जाने देते थे और गाड़ी बाहर ले गए तो गाड़ी रोड़ पर से उड़ जाती थी भाईयो वो दिन बिहार ने देखे और इसलिए भाईयो बहनो अगर कमाई चाहिए तो यहां उद्योग लगना चाहिए यहां की खेती को बल मिलना चाहिए अब मुझे बताइए बिना बिजली को उद्योग लगेगा क्या बिना बिजली को उद्योग लगेगा क्या बिहार को बिजली चाहिए कि नहीं चाहिए बिजली मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए आज भी हिंदुस्तान में बिहार एक राज ऐसा है जहां सबसे ज़्यादा गावों में बिजली नहीं है चार हजार गाव ऐसे हैं जहां बिजली का खंभा तक नहीं है भाई ओ, खंभा तक नहीं है मैंने पंदरा अगत को पंपलिकली कहा है पंदरागत को कहा है लाल किले की प्राची से कहा है आने वाले एक हजार दिन में हिंदुस्तान में जो 18,000 गाउं जहां बिजली नहीं है हम बिजली पहुंचाएंगे जिसमें 4,000 गाउं बिहार के है वहां बिजली पहुंचाएंगे भाई यो भेनों हमने 24 गंटे बिजली पहुँचाने का वादा किया है 2022 जब हिंदुस्तान के आजादी के 75 साल होंगे हम 24 गंटे बिजली पहुँचाने का संकल पर लेकर के काम कर रहे हैं और इस बिजली पहुँचाने के काम के लिए बिहार के एक-एक जिले को एक-एक जिले को 300.5 करोड रुपे की पहली किस्त हमने अल्रेडी देने का फैसला कर लिया है भाईयो जो आपके मुझे फरपुर को मिल लगा बिजली आएगी तो उद्योग लगेगा और नहीं लगेगा ये नितीज बाबु ने 2010 में जब आप पर से वोट लेने के लिए आए थे तब उन्होंने कहा था वो बिजली देंगे बिजली देने का वादा किया था बिजली नहीं लाओंगा तो वोट नहीं माओंगा कहा था वो वोट मांगने के लिए आये के नहीं आये बिजली आई क्या अरे बिहार में तो बस में लोग जाते हैं तो बात क्या करते है ट्रेन में बैटे हैं तो बात क्या करते है कभी फोन करते हैं हमारी यार सूरत बिहार के लोग को बेटा रिस्तेदारों से क्या बात करते हैं बात क्या करते हैं अरे यार तेरे हां आई थी क्या वो कहता नहीं यार इस हफ्ते तो नहीं आई तो विले तुम्हारे आई थी क्या हा यार पिछले मंगल को एक गंटे के लिए आई थी याने बिजली कब आई थी इसकी चर्चा होती है कहते मंगल को एक घंट आई थी ये तो इन्होंने हाल करके रखा है बिजली लाने ही पाते और वोट मांगने के लिए चले आए हैं भाईयो भेनो यहाँ पर उद्योग लगने के लिए हम भुटान गए पानी से निकलने वाली बिजली का कार खाना लगाने का फैसला किया नेपाल गए पानी से निकलने वाली बिजली का कार खाना लगाने का फैसला किया और यह भी निने किया वो बिजली बिहार को दी जाएगी बिहार को दी जाएगी भाईयों बेहनों बिजली आएगी तो उद्धोग लगेगा यह आपकी मुझे फरपुर की लीची अगर बिजली होती और लीची को समालने के लिए व्यवस्ता होती लीची के प्रोसेस के लिए व्यवस्ता होती तो यहां के किसान को कभी दुखी होने की नौबत नहीं आती लेकिन उनको करना नहीं है मैं तो हरान हूँ बिहार में इतना पानी है इतनी नदिया है गरीब लोग है मेहनत करने को तयार है सिरह मठली पकड़ने का काम बेग्यानिक तरीके से किया होता ना मठली पकड़ने का तो आज बिहार के लोगों को खाने के लिए 400 करोड की मठली बाहर से नहीं लानी पड़ती भायों बाहर से पानी आपके सामने हो और मचली बाहर से लानी पड़े 400 करोड रुप्या हर साल मचली के लिए चला जाए ऐसी कैसी सरकारे चलाई यह इनोने और इसलिए भाईव बेनो यहाँ पर बिजली रोजगार के लिए अउसर देने का कारिण बननी चाहिए उस पर हमबल देना चाहते हैं और इसलिए मेरा दूसरा सुत्र है कमाई है मेरा तीसरा सुत्र है दबाई बुजुर्गों को दबाई मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए डॉक्टरन मिलना चाहिए दबाखाना मिलना चाहिए हमारे बुजुर्ग कहां जाएंगे भाईयो और इसलिए हर परिवार के लिए मेरा कारकम है पढ़ाई कमाई और दबाई भाईयो बहनों बिहार के मेरा लिए तीन सुत्री और कारकम है वो बिहार राज्य के लिए है वो है बिजली पानी सड़क अगर बिजली आ जाएं उद्जोग लग जाएंगे बिजली आ जाएं स्कूलों के अंदर कम्प्यूटर चलने लग जाएंगे बच्चों को आधुनिक सिख्षा मिल जाएगी भाईयो बहनों पानी अगर खेत में किसान को पानी मिला तो बिहार का किसान मिट्टी में से सोना प्यादा कर सकता है और इसलिए भाईयो बहनों बिहार को आधुनिक बनाने के लिए सडकों का जाल बिछाना चाहिए और इसलिए मैं चाहता हूँ मैं हमेशा कहता हूँ भारत को हमें दुनिया की उच्चाईयो पर ले जाना है भाईयो लेकिन अगर हिंदुस्तान का पस्षीमी छोर अगर विकास करेगा और पूर्वी हिंदुस्तान विकास नहीं करेगा तो भारत कभी आगे नहीं बर सकता है केरल आगे बढ़े, करनाटर आगे बढ़े, गोवा आगे बढ़े, माराथ आगे बढ़े, गुजरात आगे बढ़े, राजस्तान आगे बढ़े, हरियान आगे बढ़े, पंजाब आगे बढ़े, इतने से देश आगे नहीं बढ़ेगा हमारे शरीर में एक हाथ मजबूत हो लेकिन एक हाथ दुरुबल हो तो शरीर कभी मजबूत नहीं हो सकता है और इसलिए भाईयों भेलो अगर हिंदुस्तान का पस्चिमिस किनार आगे बढ़ रहा है तो हिंदुस्तान का पूर्वी छोर भी आगे बढ़ना चाहिए चाहे वो पूर्वी उत्तरप्रदेश हो चाहे बिहार हो चाहे उडिशा हो चाहे पस्चिममंगाल हो चाहे आसाम हो चाहे नौर्थिस का इलाका हो जब तक हम यहां आर्थिक उंचाहिया प्राप्त नहीं करेंगे हिंदुस्तान कभी आगे बढ़ नहीं सकता है और इसलिए भाईयो बहनो मेरा मकसद है हिंदुस्तान के पुर्वी छोर को पहली प्रात्फिक्ता देना उसको आगे बढ़ाना और इसलिए एक लाग पचीस हजार करोड रुपिया का पैकेज बिहार की जनता के चरड़ों में रखा है भाईयो और चालीस हजार करोड का पुराना पैकेज जो पहले दियानेगिया कागेज पे लिखा गया था वो चालीस हजार करोड भी हम देंगे एक लाग पैंसट हजार करोड रुपिया एक कम नहीं होता है भाईयो कम नहीं होता है एक लाग पैंसट हजार करोड जब लगेगा तो बिहार का जीवन बढ़लेगा कि नहीं बढ़लेगा बिहार का भाग्य बढ़लेगा कि नहीं बढ़लेगा और इसलिए भाईयो भेनो जब मैं एक लाग पैंसट हजार करोड रुपिया बिहार के भागय को बदलने के लिए लगाने की बात कर रहा हूँ तब भाईयो भेनो यह हमारा मुझफर पूर भी अचुता नहीं है गंगा नदी पर मौझुदा एमजी से तो उसके समानतर नया चार लेंड पूल बना ले के लिए जो उत्तिरी बिहार के सभी जिलों को अलाब मिलेगा पाँच हजार करोड रुपिया से एक नया ब्रीज बनाएंगे हाँ मुझफर पूर में नए लपीजी प्लांट की स्थापना के लिए 110 करोड रुपियों की लागत से काम होगा वालमी की नगर नरकटिया घंज सुगोली मुझफर पूर सहीत सुगोली रक्सोल रेलवे विद्धूति करन के लिए 400 करोड रुपिया लगाए जाएंगे मुझफर पूर में National Institute of Electronics and Information Technology का केंद्र की स्थापना की जाएगी हर गर में निरंतर बिजली मिले इसलिए जिले जिले को दाई सो तीन सो साड़े तीन सो करोड रुपिया बिजली के लिए लगाया जाएगा भायो भनो विकास एक मात्र रास्ता है हमारी सबस्चाव का सबाधार के लिए और ये बीड जनसागर उनकी इतनी गर्मी बढ़ा देता है को अनाप छनाप बोलते हैं अब उनका जनता पे भरोसा नहीं रहा इसलिए तांतरीकों की सरण चले गए है उनको मंत्र तंतर करने दो न बिहार को तांतरीकों के सरण भेजा जा सकता है न बिहार की श्तरकार तांतरीकों के भरोसे होनी चाहिए बिहार तो लोग तंतर के भरोसे चलेगा मंत्र तंतर के भरोसे नहीं चलेगा हम अठारवी सताब्दी में देश को नहीं ले जा सकते हमें 21 सताब्दी में जारा है हमारे नौजवानों को ताविद नहीं चाहिए उन्हें तो लेप्टॉप चाहिए तब जाकर के देश बद बिहार बनाना है और इसलिए भाईयो बेनो मैं विकास के मुद्धे पर इस चुनाओं के मैदान में आपके आतिर बात चाहता हूं और मैं बादा करता हूं भाईयों आप मुझे बताइए कहीं पर एक स्कूटर गड़े में गिर जाए तो दो चार लोग मित्रब इखटे होकर के खीच करके बाहर निकाल सकते हैं कि निकालते हैं ना लेकिन कुए में गिर जाए तो टेक्टर लगाना पड़ता गे नहीं लगाना पड़ता है रसी बांद करके निकालना पड़ता गे नहीं निकालना पड़ता ये बिहार ऐसे गड़े में हैं कि एक एंजिन से बिहार गड़े से बार नहीं निकलेगा उसको दो एंजिन की जरुवत है एक बिहार सरकार का एंजिन और दूसरा दिल्ली सरकार का एंजिन ये दो एंजिन लगेंगे तब जाकर के इतने बड़े गड़े में से बिहार आएगा और इसलिए भाईयो बेहनो डबल एंजिन लगाने के लिए मैं आपके पास आया हूँ दिल्ली सरकार का एंजिन लग जाए और बिहार में आप ऐसी सरकार बनाएए वो एंजिन भी लग जाए तो आप देखिये बिहार गड़े में से बार आता है कि नहीं आता है और एक बार गड़े में से आ गया तो बिहार नई उचाईयों को पार कर लेगा भाईयो और इसलिए मैं आप से आशिरवाद मांगने आया हूँ इतनी भारी संख्या में आकर के आपने आशिरवाद दिया मैं आपका बहुत आभारी हूँ भाईयो बेहनों पहले चरण से दूसरे चरण में मतदान जादा हुआ दूसरे चरण से तीसरे चरण में मतदान जादा हुआ अब चौथे चरण की बारी है सारे रकौड तोड़के मतदान करोगे जादा से जादा मतदान होगा लोक कंत्र में मतदान करना हमारा दाईत्व है और इसलिए पहले मतदान करेंगे बाद में जलपान करेंगे पहले मत्दान फिर जलपान हर गर पहुँँच करके नौजवानों अदिखतम लोगों का मद्दान करवाईए शांति पुण मद्दान करवाईए और ये लोग तंतर का उत्सेघ्ग बन रहा है हर गाउ में लोग तंतर का उत्सेघ्ग बन जाए यही मेरी शुक्तामना है भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद